अलो फ्रेंट्स स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल गायत्ते अफिशल में आपका हम बात करना है नंबर सिस्टम फिशल क्लासेज हमारे इससवी ड्राइवर के केंडिडेट्स के लिए धेक्डिडेट्स ने मुझे पूछा था कि क्या बिएसव ट्रेड़्सम conception वाले कंडिडेट्स लिए क्या ये मैध पड्ने मैध बिल् lados कोई प्रब्लम नहीं है इसलिए उनके लिए बिल्कुल जीरो लेवल तो देखे हम दो क्लासेज हम कर चुके हैं यहां तीसरी क्लास में हम उसी को आगे बढ़ाएंगे नंबर सिस्थम पढ़ रहे हैं तो इसको हम आगे बढ़ाते हैं कि भज्य संख्याएं कौन सी है या योगिक संख्याएं ये भी धान रखना है आपको चार संख्याएं देके प्रेशन पूछ लिया निम्न मेंसे कौन सी योगिक संख्या है कौन सी योगिक नहीं है आपको एजी ऐसा प्रेशन पूछ लिया जाता कि पिखली SSB ड्राइवर भती में आया था, चार संख्या हैं देके पूछा था, निम्न में से कौन सी प्राइम नंबर है, तो वो आप तभी बता पाएंगे जब आप इसको बहुत अच्छे से आप समझ चुके हैं, तो यहां देखिए आगे बढ़ते हैं हम, कि भज्य भज्य कौन सी है, वह प्राकर्ट संख्या जो एक तथा स्वेव संख्या के अलावा किसी अन्य संख्या से भी पून तयविभाजित होती है, भज्य संख्या कहराती है, एक तथा स्वेव संख्या से गुणा होने का मतलब क्या है, कि जैसे हम पंदरा को लें, तो पंदरा मे एक का भाग देंगे कितनी बार चला जाएगा पंदरा बार चला जाएगा पंदरा का देंगे एक बार चला जाएगा अब इसके इलावा ये किस से हो रही है तीन का इसमें भाग जा रहा है या नहीं जा रहा है तीन पांच पंदरा तो तीन का जाएगा तो जाहिर से बात है पांच का और जाएगा तो उसके आसानी से ऐ भज्य गुनन खंड हो गए कि नहीं हो गए तीन गुना पांच लेकिन हम यदि सत्रा को लेते हैं तो सत्रा के साथ ये नहीं होगा कि सत्रा में एक का भाग दिया तो सत्रा आ गया और सत्रा का भाग दिया तो एक आ गया लेकिन उ सत्रा को पूरी तरह बिभाजित कर सके यानिकि सत्रा में जिसका पूरा- गुनंखंड हो सकें, वो क्या हो गई, वो हम बात कर लिए यहां पर, वो हमारी भज्य संख्या है, हो गई, कौन कौन सी है, उनको आगे हम दिसकस करेंगे, यह बात आपको समझ आगी, जैसे देखिए हम लेते हैं 21, तो 21 के, अब ये एक, इसको तो छोड़ दीजिए, तीन ग कि अब भज्य संख्याओं से भाग देना शुरू करते हैं, दो से भाग देना शुरू किया, दो का दिया, तो 21 आगया, फिर तीन, तीन का दिया, तो साथ आगया, तब तक देते रहते हैं, जब तक नीचे एक नहीं आजाए, एलसियम करते हैं, लगुतम, वो भी इसी तरी तो ये बात आपको समझ आगी कि जिसमें अब मैं आपको ये कहूं कि 98 तो देखे 98 क्या है समसंख्या जितनी भी समसंख्या होंगी वो भज्य होंगी एक ऐसी समसंख्या है उसको हम छोड़ दे तो वो कौनसी है उसके भी हम बात करेंगे तो जो भज्य नहीं है वो क्या है वो ए भज्य है ए भज्य को तूड़ भी कहा है और इसको प्राइम नंबर्स की कौनसी प्राइम नंबर्स हैं आपको चार संख्या हैं देके प्रेशन पूछ लिया कि निम्में से कौनसी भज्य है कौनसी ए भज्य है इस तरीके से तो इसको क्या कहा है प्राइम नंबर और जो ए भज्य था उसको क्या कहा था उसको कंपोजिट नंबर्स अब कंपोजिट नंबर्स और प्राइम नंबर्स आपको इंग्लिश वाला भी ध्याम रखना है कि जब किसी प्रश्ण में विवाद हो जाता है तो इंग्लिश वाला जो है वो म अन्य संख्या से पूंत रे विभाजित नहीं होती तो यह प्राकत संख्या हैं जो एक तथा स्वें संख्या के अलावा जैसे हमने उदाहन लिया था सत्रा का उदाहन लिया था एक का भाग देंगे सत्रा आ गया सत्रा का भाग देंगे एक आ गया लेकिन उसके अलावा तो और नहीं है तो ऐसी संख्याइं जो एक तथा स्वेव से एक से तो सभी विभाजित होती है और खुद से भी सभी विभाजित होती है तो जो एक तथा स्वेव संख्या के अलावा किसी अन्य संख्या से उन्त विभाजित नहीं होती वो क्या है वो प और उसका और कोई लिखने का परीका नहीं है बिल्कुल देखें बिल्कुल जीरो लेवल से बिल्कुल बेसिक लेवल से आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं और बिल्कुल आपको समझ आ जाएगा अब ये 97 तक आपको देखें इसमें कुछ questions बनेंगे जिनको आप कोई math की book लेते हैं तो उसमें note के रूप में लिखा रहता है note के रूप में पहला तो क्या लिखा रहता है कि एक नै तो भज्य है और नहीं आई भज्य है एक को तो हमने छोड़ दिया एक नै तो भज्य है नै आई भज्य है तो हम कहां से शुरू करें हम दो से श चोटी अभाज्य संख्या तो अभाज्य है तो सबसे चोटी अभाज्य संख्या है इसके अलावा इसकी एक और विशेष्टा है कि ये एक मात्र सम संख्या है चो एभाज्य है यानि सम होगी तो सम की क्या है परिवाज्या है सम को हम आगे लिखेंगे वैसे मुझे पहले बताना चाहिए ता सम संख्या अब बता देता हूँ आगे वैसे लिखा जाए कि सम कौन से है जिसमें दो का पुरा-पुरा भाज्याता है तो दो जो है वो एक और दो के लावा और किसी से पूंठ विभाजित नहीं होती इसलिए दो क्या है ऐ भज्य है तो क्या हो गया? नोट जो आपको लिखने हैं कि नोट आपको याद रखने वाली बातें भज्य भज्य में प्रेशन कैसा आ जाता है? सबसे छोटी एभज्य संख्या क्या है, दो, एक, दो, तीन, पाँच, भट सारे हमारे सातीस में क्या करते हैं, उत्तर लिग देते हैं, एक जो की गलत है, या तीन लिग देते हैं, तो सबसे छोटी एभज्य क्या हो गई? सबसे छोटी एभज्य अब दो जो है और दूसरा इसकी विशेष्टा क्या हो गई? कि यह एक मातर समसंख्या है, आपको पूछे कि कितनी ऐसी समसंख्याएं हैं जो एभज्ये हैं, तो गिंती में तो वो एक ही है कौनसी? दो, इन है, दो, तीन, पाथ, साथ, नो, देखिए, एक तो प्रशन अनता है, प्रसम पाच एभज्य संख्याएं, प्रसम पाच एभज्य संख्याओं का योग करो, उनका उसक करो, यह बहुत ज्यादा प्रशन आता है, लिंग्विज बेस जो क्रेशन होते हैं, उसमें, यानि प्रसम पाच एभज्य संख्याओं के हम बात करेंगे, प्रसम पाच एभज्य कौनसी होगी, यह यहां तक होगी, प्रसम पाच एभज्य संख्याओं का योग करो, जारा होगा, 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 प्रफम पाँच एभज्य संख्याएं तो ये आपको पता होना चाहिए प्रफम पाँच एभज्य संख्याएं इसके आगे आपको क्या प्रश्नाता है इसके आगे आपको एक प्रिशन आता है कि 25 तक, एक से 25 तक, तो 25 तक कितनी अभज्य संख्याए हैं, तो 25 तक कितनी हो गई, 25 तक हो गई, पांच और चार नो हो गई, 25 तक, 25 तक कि, यहां देखे, 25 तक कि, कि एक बार ऐसा ही एक क्वेश्चन जो है, SSC के एक्जाम में रहे था, कि 17 से छोटी अभज्य संख्याओं का योग ना होगा, कि यह जो 17 है, यह उसमें एड नहीं होगा, यहीं तेरा तक का, तो पहली पांच का तो आपको याद है, परसम पांच, आभज्य संख्याओं का योग कितना हो गया, हमें याद कर लेना है वो, कि वो 28 है, 28 में 13 और जोड दिया, तो वो 41 हो गया, कि 17 को भी कुछ लोगों ने उसमें क्या किया, कि 17 से छोटी, यदि आपको पूछता, 17 तक की अभज्य संख्याओं का योग, तब क्या कराएंगे, 17 को उसमें जोड देंगे, तो ये सो तक टोटल कितना होता है, सो तक होती हैं 25, कि आपको पूछा प्रशन, कि एक से 50 तक की, तो 50 तक की कहां तक लेंगे, यहां तक लेंगे, कि 25 तक की, ऐ भज्य, 25 तक की, ऐ भज्य संख्याओं, इसको हम इस तरीके से लिख लें, कि पर्शम पांच अभज्य आपको समझ आ गया है, कि 25 तक की, ऐ भज्य संख्याओं, देखें, मैं इसको ऐसे लिख लिख लेता हूं, ऐ भज्य संख्याओं, अब आपको कहता है, कि 1 से 25 तक, तो 1 से 25 तक कितनी अभज्य संख्याओं होगी, एक से 25 तक हमने याद क्या हुआ है, कि 9 हैं, कौन सी, कहां तक होई, 23 तक होगी, अब एक से 50 तक, यदि ऐसा ही पूछे कि, एक से 50 तक, तो एक से 50 तक, 9 ये हो गई, 10, 11, 12, 13, 14, और ये हो गई, 15, ऐसे ही आपको पूछ सकता है, एक से 55 तक, तो एक से 55 तक क्या होगा, ये 53 तक हो जाएंगी, 15, उसमें कितना और बढ़ गया, 6 और बढ़ गया, तो वो कितनी हो गई, 21 हो गई, और एक से 100 तक कैदी आपको पूछ लेता है, तो एक से 100 तक, ये हो गई, 25, एभज्यता की जाच कैसे करेंगे, उसको आगे हम पढ़ेंगे, यहां हम basic बात कर रहें हैं संख्याओं के बारे में, तो आपको ये पता हो गया, कि प्राइम नंबर कौन से हैं, एभज्यنت संख्याइं क्वण सी हैं, एक जो है वो ना तो भज्ये है, ना एभज्ये है, उसको हम count नहीं करते, उसके बाद हम बात करते हैं, कि 2, 2 जो है वो प्रशन पूछती आजाता है, कि सबसे चोटी भज्य संख्या कौन सी है, तो एक को आपने छोड़ दिया, दो और तीन को भी छोड़ दिया, फिर कौन सी आई हमारी चार आई, तो चार में क्या है, चार सम संख्या है, चार में तो का भाग जाता है, दो गुना दो उसके से भज्य गुनानकंड बन रहे हैं तो जितनी भी सम होगी वो क्या होगी कि आपको पूछे कितनी सम संख्याएं भज्य हैं तो आप क्या कहेंगे देखिए ये बेसिक बाते जब आपके ये प्रैमरी लेवल की बाते हैं लेकिन हुआरे बहुत सरे पता नहीं क्या पढ़ा जा रहा है मुझे नहीं समझा रहा काफी कंडिडिट्स कॉल करता हैं सर आप कब आफ लाइन शुरू करेंगे तो देखिए हमसा आपको आउनलाइन ही पढ़ा देंगे आफ लाइन जो है उसके बारे में अभी बात नहीं करेंगे नोट जो है वो मै है जिसंख्याएं कहलाती है जैसे हम बात करेंगे दो उर पांच है तीन सार चार ग्यारा इसको अब ही मुझे साथ नहीं पता कि है क्या है आगे बात करेंगे तब और आपको समझा जाएगा अच्छे से अब देखिए सम संख्याएं मुझे पहले लिखना पाई तो सम संख्याएं कौन से हैं जो दो से पून तयवाजित हो जाती है इवन नमबर्स तो कहां से शुरू होती हैं दो चार छे आठ दस बारा दो दो बढ़ती हुई चली जाती हैं तीन क्रमागत यदि आपको कहें कि तीन क्रमागत सम संख्याएं या तीन सतत क्रमागत ये की बात है क्रमागत सम संख्याएं या विशम संख्याएं तो अंतर कितने का पढ़ता है दो-दो कांतर पढ़ता है, यहां पर आपको कहा कि दो से लेके बारा तक क्या है, पाँच करमागत समसंख्याएं हैं कि नहीं है, पहली समसंख्या क्या है, दो है, अब तीन करमागत यह गाणित में हम क्या करते हैं, एक्स मानते हैं, अब जो आजिकल जो पढ़ाते हैं, जो एडवांस, वो यह कहते हैं कि एक्स नहीं मानना करिये, लेकिन मैं तो यही कहूँगा आपको, एक्स मान के करो, अराम से करो, कोई जल्दी नहीं अपने को, तो पहली संख्याएदी एक्स हो गई, तो दूसरी क्या हो गई एक्स, या तो इस एक्स प्लस दो में दो बढ़ा दो, या इस एक्स में डारिक की चार बढ़ा दो, तो यह तीन क्रमागत समसंख्याएं हो गई, इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं, लेंग्विज बेस जो क्रेशन्स आते हैं आपको भाशा परादरी, उसको आगे ह लिख सकते हो कि नहीं, कि प्रथम शेय, या इसे लिख दो, शेय समसंख्याएं हैं, वारा तक और दी चौदा तक हो जाएगी, आप सो तक कितनी समसंख्याएं हैं, सो तक आधी, सम हैं यानि कि पचास सम हैं, तो पचास जो बच गई वो क्या है, वो विशम है, सो तक ऐ 25 हैं तो यह बात आपको याद रहने चाहिए कि आपको बहतर समझना है सम के बाद में उसका ही दूसरा दोस्त है उसका भई विशम है और नमबर्स तो वे संख्याएं जो दो से पून पर भाजित नहीं हों जैसे कि आप यहां पर एक आ गया है एक तीन पांट साथ नो ग्यार तेरा पंद्रा एभज्य भी क्या होता है इहीं में होती है लेकिन वहां पर क्या होता है जैसे देखिए नो जो है वो उसमें क्या है तीन गुना तीन बन गया तो नो क्या है कि एभज्य नहीं है तो भज्य एभज्य सम कौन सी है जिसमें दो का पूरा-पूरा भाग जाता ह कभी ये नहीं कहना कि जिसमें दो का भाग नहीं जाता है। मैं था गया कि आगे जो है इसी पर अधरित आपको मिलेगा पूरा आगे बढ़ते हैं आप देखिए सम संख्याओं का योग हमेशा सम ही होता है आप तीन सम करें चार सम करें पांच सम करें कि यहां पर मैंने क्या किया दो चार छे क्या हुआ योग पारा हुआ पारा चाउद के देखेजिए कि 20 क्या है 20 सम संख्या है 30 सम संख्या है और 40 सम संख्या है इनका योग क्या हुआ कितना योग हुआ नब्वय हुआ तो वो नब्वय भी क्या है सम ही है कोई जरूरी नहीं है कि करमागत की हम बात करें जाने कि तम संख्याओं का योग हमेशा तम संख्या ही होता है लेकिन विशम संख्या की बात करें तो दो विशम संख्याओं का योग ही तम संख्या होता है जैसे देखिए एक और तीन को मैंने किया चार आ गया जो सम है इसी दरीके से मैं तेरा प्लास इक्किस यदि करता हू तो वो ही क्या हुआ चार और तीन तो तिस दू का भाग जा रहा है पूरा-पूरा यानि इकाई यंक से ही पता चल गया तू क्या है समसंग तो ये बात आपको बहतर समझ आगे लेकिन कभी आपको बरगलाने के लिए ये कह दिया जाए कि तीन विशम संख्याओं का योग तो तीन विशम संख्याओं का योग कभी सम नहीं हो सकता है ये याद रखना है कि एक तीन पांच पांच और तीन आठ औरे कितना हो गया नो हो गया कभी नहीं हो गा कि तीन विशम संख्याओं का योग या कभी कभी आपको ऐसे प्रशन दे लिए जाएं कि इन्यमन में से कौन सा कथन सत्य है कि सबसे छोटी है भज्य संख्या दो है विलकुल सत्य है दो विशम संख्याओं का योग सम होगा वही सकते है तीन सम संख्याओं का योग सम होगा वही सकते है लेकिन आपको य का सकते हैं? जैसे देक길, यह एक क्रूश्चन आपके लिए बनाया, यह 3 क्रमागत शमसंख्यावों का योग च्छतिस है, तो सबसे छोटी संख्या? अब इसको अब कुछ हमारे साथियों क्या होता है कि बड़ी कौफ होती है कि भात धिमी गती के समचार की तरह पढ़ रहे हैं तो पढ़ना पढ़ेगा धिमी गती के समचार की तरह नहीं पढ़ेंगे फास्ट्रेक पढ़ेंगे तो फास्ट्रेक हमारे उन साथियों को नहीं समझाएगा कि जो वाकई पके ड्राइवर है क्या पढ़ाई छोड़े वे 10 साल हो गए अभी तो साइड, ड्राइवर, ग्रीस और आर्टियो ये सब जो है इनके ही टपड़े में उल्जे रहते हैं लेकिन अब क्या हुआ कि फॉर्म फिल कर दिया तो पढ़ना तो पढ़ेगा तो जैसे मौका मिलता है वैसे पढ़ने कोई बाद में अब यहाँ पर क्या हो गया देखे पक्षांतरन मैंने आपको बताएथा सबसे पहली क्लास में ही कि पक्षांतरन क्या होता है कि x को सारे एक तरफ ले लो संख्याओं को दूसरी तरफ ले जाओ तो ये एक दो तीन कितने x हो गए तीन x हो गए प्लस दो और चार कितना हो गया 6 हो गया परावर क्या है 36 है अभी तीन x बरावर पक्षान तरफ जाएगा तो क्या होगा निशान बदलेगा यानि कि 36 माइनस 6 तीन x बरावर क्या हो गया तीस हो गया तो x बरावर तीस बटा 3 तो ये हो गया 10 निशानी सबसे छोटी क्या है 10 है वैसे इसको क्या है ओसत से इसको करना आसान होता है तरीका लेकिन वो ओसत का जब पार्ट पढ़ेंगे उस समय पढ़ेंगे अभी ये बेसिक तरीका है हमारा विलकुल जो पांचमी का जो तरीका है पांचमी क्लास का कि अभी कल ही एक केंडिडेट उन किये थे मुझे कि सर मैं स्लीपर बस चलाता हूँ और मैंने अभी पास छोड़ दिया है मैंने अभी एक्जाम तक तो यह आपके पास आफ-लाइन तयारी करने के आना है कि मैंने उनको की ऑफ-लाइन जो है वो तो एस्मर्त हमने जाहिर कर दी हमारी कि हम आपको ओन-लाइन ही पढ़ा देंगे आप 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 कहीं दूसरी जीगे ट्राइ कर सकते हैं अभी ऑफ-लाइन की हमारे पास व्यवस्ता नहीं है अब देखें यहां पर एक बार जहां आप कोंफूजन होता है कि आपको पूछा आप बीस तक की विशम संख्यां कौन-कौनसी हैं तो यहां हम एक, तीन, पांट, साथ, नो, ग्यारा, तेरा, पंद्रा, सत्रा और उनने से यानि बीस तक दस तम हैं, दस विशम हैं तो यहा पर इनको काउंट कर लो, कितनी हो गई, पांच, और पांच हो गई, दस, बीस तक की विशम संख्यां क्योंकि जब पौसत का जब चप्टरा बढ़ेंगे, उस समय इसकी जड़ब पढ़ेगी, कि प्रथम बीस विशम संख्यां, लेकिन अब यह जो है, यह बीस तक की विश संख्यां जो है, ये क्या होई, इनको हम दूसरी भाचा में क्या लिख सकते हैं, कि ये प्रथम दस, चलो, ऐसे दस लिख देता हूँ, प्रथम दस विशम संख्यां, ये पता है, कुछ हमारे दोस्त ऐसे हैं, जिनको बिलकुल उपर से भी निकल जाता है, लेकिन आप Aha इसम विशम संख्याएं, तो वो पर्थम 20 विशम संख्याएं, 20, 2, 40, यानि 1 से 40 तक की जो संख्याएं हैं, तो 40 तो क्या है, सम है, 40 से पहले वाली कुणसी हो गई, तो परवर्ती संख्याएं और अनुवर्ती उनकी भी हम बात करेंगे बाते, यानि 1 से 40, ये जो 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं चले जाएंगे उसको, क्या 21, फिर 2 दो जोडते हैं, 23, फिर 25, यानि उसमें क्या होगा, कि प्रथम 20 विशम संख्याएं और 20 तक की विशम संख्याएं, तो ये बात आपको समझ आगी, कि 20 तक की या 10 तक की विशम संख्याएं, तो 10 त कि विशम संख्याओं में ये पाँच विशम संख्याओं होंगी लेकिन आपको यह कहते कि प्रथम दस विशम संख्याओं तो प्रथम दस विशम संख्याओं कहां तक हो गई उन्नेस तक हो गई तो ऐसे ही आपको कहते कि प्रथम सो विशम संख्याओं तो वो कहां तक करी जा थोड़ा सा बढ़ा दिया ओसत मुझे नहीं लिखना चाहिए था यहां पर मैं ओसत की जिए चार करमागत समसंख्याओं का योग लिख देता हूं कि योग 108 है तो सबसे बड़ी संख्या क्या है विकल्प देगा आपको आपको दो उत्तर दो दिये जाएंगे अब उनमें से एक पिक करना है तो पहला क्या है एक्स है दूसरा एक्स प्लस दो है तीसरा एक्स प्लस चार है चौथा एक्स प्लस छे है दो चार छे आक्ट क्या है सम विशम जैसा भी कहे इनका सबका योग करना है हमें ओसत अभी जिनको ओसत आता है वो समझ जाएंगे कि 27 24 क्या हो गया 108 हो गया चलिए हम ओसत खोड़ देता है तो योग ही जी 108 अब 108 हमारे driver वाले जो candidates है वो काफी लोग 108 से वाकिफ हैं कैसे है 108 से वाकिफ कि ड्राइवरी में क्या है 108 आठ तो है आठ तो जब आपका driving test होता है वहां पर 8 टेस्ट होता है 108 भी है तो यह 1,2,3,x कितने हो गए 4x हो गए प्लस कितना 2 और 6 और 6 हो गया 12 अब योग कितना होता है 108 होता है 108 पक्षानतरन करेंगे 4x बराबर 108 माइनस 12 निशान जब दूसरी तरफ संख्या जाएगी क्या होगा बदल जाएंगे बदल जाएंगे तो 4x बराबर क्या हो गया 108 में से 12 घटाएंगे तो 96 बच गया तो x बराबर क्या हो जाएगा 90 पहाड़े भी आपको आने चाहिए है परिशानी हमारे क्या होता है आर्मी के जो किंडिगेट्स आते हैं वो दोडने में तो बड़े गोड़े की तरह दोड़ता है यह 24 तो यह 24 क्या है आपका उतर नहीं है 24 तो यह x है 24 तो दूसरी क्या हो गई 24 और दोड़े चब्वेस हो गई फिर 28 हो गई और सबसे बड़ी पूछी है आपको तो उतर बनाना है 30 यह सब करने के बाद भी क्या होता है कि a में ही लिखा रहता है 24 और हमारे कंडिडेट्स क्या करते हैं कि यह x मान के कर लिया यह माना सबसे छोटी x जिस सबसे बड़ी x करोगे तो फिर घटाने पड़ेंगे फिर माइनस में आएगा तो उस तरीके से भी कर सकते हैं लेकिन प्लस में करना जो है वो आसान रहता है तो यह हमने बात की है हाँ भज्य भज्य सम विशं बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ेंगे कायत्री मोबाइल अप्लिकेशन आपके लिए बनाया है उसमें आपको प्राक्टिस पेपर्स आपको मिलेंगे और जल्द ही जो पहला सैट है वो आपके लिए लोड कर दिया क्या लेकिन वो ड्राइवर किसमें है एससबी में और ट्रेड्समैन से कहां वेदन कर रहे हैं यह सब में बिल्कुल पढ़ सकते हैं बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ेंगे तो आप और हम मिलकर करेंगे वर्दी की तैयारी जाए